नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अभी तक हमने देखा कि कैसे हम हीरोन सूत्र का प्रयोग करके एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं और यहाँ हम सीखेंगे कि समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे अगर हमारे पास हीरोन सूत्र ही उपलब्ध है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि समद्विबाहु त्रिभुज का आशय क्या है। तो समद्विबाहु मतलब दो भुजाएँ जो हैं वो बराबर होंगी और तीसरी भुजा जो है वो कुछ भी अलग हो सकती है। तो ऐसे त्रिभुज के लिए हम क्षेत्रफल निकालेंगे। मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे मैंने दो भुजाएँ जो कि बराबर है उनको ए से निरूपित किया है और जो भुजा अलग मान की है उसको बी से निरूपित किया है। साथ ही आपको मैं ये भी बता दूँ कि ऐसे त्रिभुज में जो ये वाला कोण है इसको हम शीर्ष कोण कहते हैं, जो कि उन भुजाओं के बीच में बन रहा है जो कि बराबर है। तो शीर्ष कोण के साथ में आसन्न जो भुजाएँ हैं वही भुजाएँ जो है वो बराबर होती हैं। अब अगर मैं हीरोन सूत्र की बात करूँ तो सबसे पहले एक साधारण रूप से हीरोन सूत्र लिख लेते हैं। और साधारण रूप से हीरोन सूत्र हमारे पास क्या है कि अगर आपके पास कोई त्रिभुज ए बी सी है और आप उसका क्षेत्रफल निकालना चाह रहे हैं तो आप वर्गमूल ले लीजिए इस गुणनफल का जो कि है S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, जहां पे एस जो है वो अर्ध परिधि है, है ना। अर्ध परिधि का आशय क्या हुआ, आइए इस बात को समझते हैं। तो अर्ध परिधि जैसा कि हम लोग देखते आ रहे हैं कि तीनों ही भुजाओं के योगफल का आधा हम कर दें तो ये हो जाएगा A plus A plus B बटे दो, और जो कि हो जाएगा दो ए प्लस बी बटे दो, और जो कि हो जाएगा ए प्लस बी बटे दो। ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने क्या कहा है कि इस दिए गए त्रिभुज के लिए ए तो ए ही है, जो बी है वो भी ए है और जो सी है वो बी है, मतलब तीन भुजाएँ हो गई ए, ए और बी।
अब जब हम इसी सूत्र में इस क्षेत्रफल निकालने की बात कर रहे हैं तो आइए हम निरूपित कर देते हैं यहाँ पे। और जब हम प्रतिस्थापन करेंगे ए, बी और सी का इस प्रकार से और एस का a plus B by two से, तो आपको कुछ इस प्रकार का यहाँ पे गणना मिलेगी। एस की जगह हम लिख लेते हैं ए प्लस बी बटे दो, फिर एस माइनस ए यानी ए प्लस बी बटे दो माइनस ए, फिर आपको मिलेगा ए प्लस बी बटे दो माइनस ए और आखिरी में आपको मिलेगा ए प्लस बी बटे दो माइनस बी। ठीक है, अब जरा हम इसको हल करने का प्रयास करते हैं। तो ए और माइनस ए आपस में कट गया और ए और माइनस ए आपस में कट गया। यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या बचा, पहला जो ब्रैकेट है उसमें हो रहा है ए प्लस बी बटे दो और दूसरा जो ब्रैकेट है उसमें हो रहा है ए माइनस बी बटे दो। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमको दो पद ऐसे मिल रहे हैं जिसमें पहला जो भी यहाँ पे पद है और दूसरा पद है उसके योगफल का और पहले पद और दूसरे पद के अंतर का गुणनफल किया गया है, जो कि हमें मालूम है कि एक सर्वसमिका के अनुसार इन दोनों के ही वर्ग के अंतर के बराबर होता है। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा A square minus B square बटे चार। तो इस त्रिभुज का ये हमारे पास क्या आ गया, क्षेत्रफल आ गया। अगर आप थोड़ा सा इसको अलग से सरल रूप में लिखना चाहें तो पूरी ही चीज को चार से अगर हम गुणा कर दें और चार को बाहर उभयनिष्ठ निकाल लें तो वर्गमूल चिन्ह के बाहर आके ये आधा हो जाएगा और हमको अंदर मिलेगा चार A square minus B square, जहाँ पे ए जो है वो बराबर वाली भुजा है और बी जो है वो आधार कह लें या फिर जो भुजा बराबर नहीं है। तो देखिए, हो सकता है आपको ये लगे कि ये सूत्र जो है वो कंठस्थ करना थोड़ा सा कठिन है, तो मैं आपसे कहूंगी भी नहीं कि ये सूत्र कंठस्थ करिए। आपको जैसा जैसा प्रश्न दिया हो उसके अनुसार आप हीरोन सूत्र में ही जो मान है उनको प्रतिस्थापित करके क्षेत्रफल निकाल लीजिए। परंतु कभी-कभी प्रश्न में आपको ये ही सूत्र निकालने को दे देते हैं, मतलब प्रश्न में देंगे कि आप एक ऐसे समदा द्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी दो भुजाएं ए हैं और तीसरी भुजाएं बी हैं, या फिर दो भुजाएं जो बराबर हैं वो एक्स हैं और तीसरी भुजाएं वाई हैं। तो आपको इस तरीके से गणना करनी आनी चाहिए। ठीक है, अब एक ऐसा प्रश्न कर लेते हैं जहां पे हमें संख्याएं दी हों भुजाओं के मान की जगह। तो प्रश्न हमें दिया गया है कि उस समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी बराबर भुजाएं तेरह सेंटीमीटर हैं और आधार चौबीस सेंटीमीटर है। तो एक तेरह सेंटीमीटर की भुजा मैंने यहाँ से यहाँ की ओर बना ली, तो तेरह बना लेते हैं, और दूसरी भी तेरह की मैंने यहाँ बना ली, और इन दोनों के बीच में जो भुजा है वो हो गई चौबीस सेंटीमीटर की। तो मैं यहाँ पे इस त्रिभुज को नाम दे लेती हूँ और नाम हो गया ए बी सी, और यहाँ पे ये वाली भुजा तेरह है और ये वाली भुजा भी इसके बराबर है तेरह, और ये आधार हो गया चौबीस। तो सरलता के लिए आइए हम इनको कुछ नाम दे देते हैं और मान लेते हैं कि ए जो है वो तेरह है, बी जो है वो तेरह है और सी जो है वो चौबीस है। तो ऐसा करके अगर हम s का मान निकालेंगे जो कि अर्ध परिधि है तो वो हो जाएगा a plus B plus C बटे दो, यानी कि तेरह प्लस तेरह प्लस चौबीस बटे दो, जो कि हो जाएगा पचास बटे दो और जो कि हो जाएगा पच्चीस। तो s का मान आपको पच्चीस मिल चुका है। अब अगर आप हीरोन सूत्र को एक बार याद करें तो हीरोन सूत्र के अनुसार हमारे पास क्षेत्रफल क्या होता है? तो हीरोन सूत्र के अनुसार हमारे पास एरिया आ जाएगा या फिर कह लें क्षेत्रफल आ जाएगा इस त्रिभुज ए बी सी का, जो कि है वर्गमूल S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी का। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम ये प्रतिस्थापन कर दें तो देखिए क्या मिलेगा कि हमारे पास एरिया त्रिभुज ए बी सी का कितना हो जाएगा, वर्गमूल का चिन्ह हमने लगाया, एस की जगह पे हम क्या लिखेंगे पच्चीस, तो यहाँ पे हमने लिख दिया पच्चीस। फिर पच्चीस में से आप पहली भुजा यानी कि पच्चीस में से तेरह घटाएं, फिर पच्चीस में से आप दूसरी भुजा यानी कि फिर से तेरह घटाएं और पच्चीस में से चौबीस घटाएं। तो देखिए आपको उत्तर क्या मिलेगा। तो अगर हम यहाँ पे उत्तर देखें तो हमें वर्गमूल चिन्ह के अंदर मिल जाएगा पच्चीस, फिर गुना बारह, फिर गुना बारह और गुना एक, और पच्चीस जो है वो पाँच का वर्ग है और यहाँ पे बारह का भी जोड़ा मिल रहा है, तो उत्तर आ गया साठ वर्ग मात्रक या फिर साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल हो गया साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। आसान बात थी। देखिए मैंने यहाँ पे सूत्र जो हमने अभी निकाला उसका प्रयोग भी नहीं किया, क्योंकि आप सूत्र को याद रखें और फिर उसको प्रयोग करें तो शायद आपकी गणना में कुछ गलती हो जाए। तो एक अच्छा तरीका होगा कि जैसे ही आपको प्रश्न दिखे और तीनों भुजाएं दी हों तो वो किसी भी प्रकार का त्रिभुज हो, आप हीरोन सूत्र का प्रयोग कर लें।